छुट्टी के दिन घर में कुछ स्पेशल चटर पटर टेस्टी सा ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज बस घर में डिमांड हुई कि छुट्टी का दिन है, कुछ मज़ेदार सी recipe बना ली जाए। तो मैंने सोचा कुछ ऐसा बनाते हैं जिसके आगे पिज़्ज़ा, बर्गर, समोसा, कचौरी सब फेल हो जाए। मैंने एक बड़ा बोल लिया और इसमें एक कप सूजी डाल दी। अब इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया और इसमें हम डाल देंगे यहाँ दही। तो मैंने आधा कप इसमें दही डाल दिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। अब दही को ना पहले इसमें बहुत अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। दही को मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और बहुत अच्छी तरीके से इसे मिक्स करते जाएंगे। सूजी का बैटर हमें बनाकर तैयार करना है। तो जो बैटर है बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। देखिए इस कंसिस्टेंसी का बैटर हमें तैयार कर लेना है। अब ना इस बैटर को ना हम ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि से जो सूजी है ना वो अच्छे से फूल जाए और नाश्ता फिर बढ़िया बने। जब तक सूजी रेस्ट कर रही है तब तक मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है और इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच साबुत ज़ीरा डाल देना है और इसमें ना जीरा को अच्छे से भून लेना है। तो जीरा अब तड़क चुका है तो इसमें हम डाल देंगे यहाँ पर बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च। इसमें जाएगा यहाँ पर बारीक कटा हुआ एक प्याज और प्याज को और हरी मिर्च को अच्छे से हम भून लेंगे। इसके बाद ना यहाँ पर आप इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को उबाल कर छील कर मैश करके इसके अंदर डाल दिया है। आलू को ना बहुत अच्छे से लगभग दो मिनट के लिए ऐसे ही आपको भून लेना है। अब आप इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल दें इसमें स्वाद अनुसार और आधा चम्मच इसमें डाल दें आमचूर पाउडर। और अब इसमें डाल दीजिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब आप सभी मसालों को ना इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर दें और जो आलू के थोड़े मोटे टुकड़े दिखाई दे रहे हैं उन्हें अच्छे से मैश करें और इस आलू के मसाले को ना आप चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से भूनें। फिर उसके बाद फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर लें। जब आलू का मसाला ठंडा हो जाए तो इसे हाथों में लेकर इस तरह आपको पतली पतली सी गोल गोल टिक्की बनानी है। बहुत मोटी टिक्की मत बनाइएगा, इस तरीके से आपको इन्हें तैयार करना है। सभी टिक्कियाँ आलू की तैयार करने के बाद हमने यहाँ पर जो सूजी का घोल बनाया था उसे चेक कर रहे हैं। सूजी अच्छे से फूल चुकी है तो अब ना ये थोड़ी गाढ़ी हो गई है क्योंकि सूजी ने पानी को सोख लिया है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और अब मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा हरा धनिया, जिससे ना नाश्ता बाहर से दिखने में भी सुंदर लगेगा और इसका टेस्ट तो बढ़ेगा ही। अब धनिया को भी मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच इनो। इनो ना हो तो आप इसकी जगह पर इसमें बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। इनो को एक्टिवेट करने के लिए एक चम्मच पानी डाला है, अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं। इनो डालने के बाद इसमें एकदम झाग झाग से आ जाते हैं, ये फ्लफ़ी हो जाता है। अब गैस पर एक पैन रख देना है और इसमें एक चम्मच तेल डाल देना है।
और उसके बाद ना जो बैटर तैयार करके रखा है सूजी वाला, वो बैटर हम इसके अंदर डालेंगे। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। तो मैंने दो लैडल भर के बैटर डाला है और इसे इस तरीके से पैन में स्प्रेड करेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला ना रखें, मीडियम थिकनेस रखें। अब जो आलू की टिक्की बनाई है वो हम इसके अंदर इस तरीके से रखेंगे। और उसके बाद यहाँ मैंने टमाटो के स्लाइस रखे हैं इसके ऊपर, ये अनियन रिंग्स रख दी हैं और यहाँ पर खीरा की स्लाइस भी हम इसके ऊपर ऐसे रख देंगे। तो हमने इसे अच्छे से कवर कर दिया है और अब ना इसके ऊपर थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च मैंने डाल दी है और ये डाल देंगे इसके ऊपर चाट मसाला। और इसके ऊपर ना फिर से हम वो सूजी वाला बैटर डालेंगे जो हमने बना के रखा है। इन सभी चीज़ों को ना सूजी के बैटर से अच्छे से कवर कर देंगे। अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस, ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। अब आप इसे ढक दें और लो फ्लेम पर कम से कम इसे चार पाँच मिनट के लिए एक तरफ से पकने दें। अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ और ये देखिए ऊपर से ये ड्राई हो गया है, बिल्कुल गीला नहीं है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालें, पैन के ऊपर एक प्लेट लगाएं और इस तरह इसे पलट दें। कलर देखिए बहुत शानदार आया है, अच्छे से ये एक तरफ से सिक गया है। अब पैन में थोड़ा सा तेल और डाल दिया है और इसमें हम जिस तरफ से इसे सेकना है ना उस तरफ से ऐसे रख देंगे और इसे तीन चार मिनट के लिए और सेकने देते हैं। और अब मैंने इसे दूसरी तरफ से अच्छे से सेक लिया है और फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो इस तरह पैन में प्लेट लगाएंगे और आपको इसे मैं पलट कर दिखा रही हूँ। ये देखिए बहुत बढ़िया कलर आ चुका है, इसमें दोनों ही तरफ अच्छा क्रिस्प आ चुका है। तो बस इसे गर्मा गर्म सर्व करें, इसे इस तरह कट करें और सॉस या चटनी के साथ इसे एंजॉय करें। अगर आपके पास आलू पहले से उबले रखे हुए हैं तो सुबह की भागदौड़ में भी आप बहुत आसानी से इस recipe को बना सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में उन्हें दे सकते हैं। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सी टेस्टी हेल्दी recipe तैयार हो गई है। मेरे घर में तो ये सबको बहुत पसंद आई। आपको ये कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।